जय हिंद दोस्तों, टू मिनट GS trick में हम लोग मध्य प्रदेश के विभिन्न नामों के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं कि मध्य प्रदेश के कौन-कौन से नाम हैं। तो आ, हम आपको बता दें कि नाम मतलब क्या होता है। नाम किसी का पहचान होता है, आइडेंटिटी होता है, पहचान होता है नाम। तो उस तरीके से मध्य प्रदेश के जो नाम है उसको हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक पार्ट क्या है ऑफिशियल नेम, एक पार्ट क्या है अनऑफिशियल। ये ऑफिशियल औपचारिक नेम है तो कार्यालय में ऑफिशियल वर्ग के लिए यूज होता है, जो क्या है मध्य प्रदेश है। किस में दिया गया है? जो संविधान के शेड्यूल वन है। किस में, किसके तहत? आर्टिकल थ्री के तहत शेड्यूल वन में किसने दिया है? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया है। अगर हम बात करें अनौपचारिक नाम की बात, तो उसमें क्या होता है, वे नाम जो उनकी विशेषता या गुण के आधार पर रखे जाए उसे अनऑफिशियल या अनौपचारिक नाम कहते हैं। जिनमें मध्य प्रदेश की विशेषता के आधार पर बहुत सारे नाम हैं, जिसमें आप देख सकते हो हृदय स्टेट, हृदय में अवस्थित होने के कारण सोडा स्टेट, सोया सब सोयाबीन सबसे ज़्यादा उत्पादन होने के कारण मध्य भारत मध्य में स्थित होने के कारण सेंट्रल प्रोविंस रहा है, इसलिए सेंट्रल प्रोविंस डायमंड स्टेट मध्य प्रदेश में पाया जाता है, इस कारण से इसे डायमंड स्टेट कहा जाता है। रेवोत्तर भारत, रेवा के उत्तर का जो पार्ट है वो रेवोत्तर भारत कहलाता है। बात करें दक्षिणापथ, मध्य प्रदेश से होकर गुजरता है, जो उत्तर भारत को दक्षिण भारत से जोड़ता है, वह पथ को क्या कहते हैं? दक्षिणापथ। टाइगर स्टेट, मध्य प्रदेश में टाइगर की संख्या सबसे ज़्यादा होने के कारण इसे टाइगर स्टेट का दर्जा प्राप्त है। बात करें तेंदुआ स्टेट, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में तेंदुओं की संख्या सबसे ज़्यादा हो गई, इसलिए इसे लेपर्ड स्टेट का दर्जा दिया गया है। जनजात प्रदेश या ट्राइब्स स्टेट, क्योंकि मध्य प्रदेश में ट्राइब्स की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। इसके साथ साथ नदियों का मायका, ओरिजिन ऑफ रिवर, ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा नदियां क्या होती हैं? उद्गमित होती हैं, निकलती हैं। सेंट्रल इंडिया, यह क्या है? मध्य प्रदेश सेंट्रल में अवस्थित होने के कारण इसे सेंट्रल इंडिया कहा जाता है। इस प्रकार से हम लोगों ने क्या पढ़ा है, मध्य प्रदेश के नाम औपचारिक अनौपचारिक जिनमें देखे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे साथ जुड़े रहिए। Okay, thank you.